नमस्कार, जय जगन्नाथ। हमारे channel easy food wishes पर आप सभी का स्वागत है। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ chocolate pudding की रेसिपी। आई होप आपको पसंद आए। उसके लिए मैं ली हूँ चार कप उबला हुआ दूध, शक्कर एक कप, आधा cup cocoa powder, vanilla essence और आधा कप cornflour. पहले हम एक बड़े बोल लेंगे, इसमें डालेंगे शक्कर और coco powder. इसे थोड़ा मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे दूध को। ये रूम टेम्परेचर दूध है और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें जो cornflour रखे थे उसे भी डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। ये मिक्स हो गया है। अब इसमें हम vanilla essence हाफ टी स्पून डालकर मिला लेते हैं। ये मिक्स हो गया है। अब हम ऐसे एक स्ट्रेनर लेंगे और इसे छान लेंगे। आप अपने हिसाब से कोई भी सॉसपैन हो या कढ़ाई हो ले सकते हैं। ऐसे छानने से जो भी एक्स्ट्रा गुठलियां हो वो निकल आएगा। अब हम इसे ऐसे इंडक्शन में रखेंगे, आप गैस के ऊपर रख सकते हैं और इसे हम लगातार ऐसे चलाते रहेंगे, नहीं तो ये नीचे चिपक भी सकता है, इसीलिए हमें लगातार चलाते रहना है। देखिए ये गाढ़ा होके इसका कंसिस्टेंसी इस तरह से रहना चाहिए।
अब इसे हम एक बोल हो या आपके पास जो भी मोल्ड हो उसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे छः से सात घंटे तक हम सेट होने के लिए रखेंगे। मैं आपको दिखाने के लिए जल्दी ही दो घंटे में निकाल ली थी तो इसमें कुछ प्रॉब्लम आ गया था। देखिए, मैं इसे दो घंटे के बाद निकाल ली हूँ। इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे हम। देखिए, जल्दी निकालेंगे तो इसका प्रॉब्लम ये होगा, अच्छे से सेट नहीं होगा, इसीलिए आप मिनिमम पाँच से छः घंटे तो ज़रूर रखिएगा फ्रिज में। रेडी हो गया हमारा chocolate pudding. इसे थोड़ा सजा लेते हैं। मैं कोको पाउडर से ऐसे छन्नी की हेल्प से इसे ऐसे डस्ट कर लेती हूँ। और थोड़ा मेरे पास चोको चिप्स पड़े थे, इसे इस तरह से इसे सजा लेते हैं। आप अपने पसंद के हिसाब से सजाइएगा।
हमारा रेसिपी अच्छा लगता है तो जल्दी जल्दी एक लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए और हमारे चैनल में जो नए हैं सब्सक्राइब करके ऑल बटन पर ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिसके वजह से हम जो भी कुकिंग रिलेटेड नए वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आपके पास चला जाएगा। Thank you for watching.